जय हिंद दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 4 MARCH 2021 और 4 MARCH 2021 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। साथ ही दोस्तों इस एपिसोड में पिछले कई दिनों के करंट अफेयर्स को सम्मिलित किया गया है और कुछ और करंट अफेयर्स भी बचे हुए हैं जो आने वाले एपिसोड जो होगा उसमें इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। और तहे दिल से मैं माफ़ी चाहता हूं कि कई दिनों से वीडियो अपलोड नहीं हो सका, ठीक है, लेकिन अब आने वाले समय में आपको प्रतिदिन करंट अफेयर्स का वीडियो मिलता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर इस वीडियो का अगर करंट ये PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में आयोजित उद्यान महोत्सव में किस व्यक्ति को सर्वश्रेष्ठ किसान सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो सर्वश्रेष्ठ किसान सम्मान से सम्मानित किए गए हैं पवन कुमार सर्राफ, ए ऑप्शन इसका सही हो गया और इनको उद्यान महोत्सव में सम्मानित किया गया है। भागलपुर के किसान पवन कुमार सर्राफ ने इस महोत्सव में कुल 19 पुरस्कार जीते, जिस कारण इन्हें सर्वश्रेष्ठ किसान के सम्मान से सम्मानित किया गया। इस महोत्सव का आयोजन 27 व 28 फरवरी 2021 को पटना में किया गया था और इसका उद्घाटन कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह जी के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस खिलाड़ी को दोहा ग्रैंड प्रिक्स तलवारबाजी के लिए चयनित किया गया है? तो दोहा ग्रैंड प्रिक्स तलवारबाजी के लिए चयनित किए गए हैं हर्ष राज, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और हर्ष राज का चयन दोहा में आयोजित फोयल ग्रैंड प्रिक्स तलवारबाजी के लिए भारतीय टीम में किया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, 21 MARCH से बिहार में पहली बार आयोजित होने वाले बिहार क्रिकेट लीग के लिए कितने खिलाड़ियों का ऑक्शन यानी नीलामी किया गया है? तो आईपीएल के तर्ज पे बिहार में आयोजित होने जा रहा है, ठीक है, बिहार क्रिकेट लीग, और इसके लिए दोस्तों 100 खिलाड़ियों की नीलामी की गई है। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। प्रत्येक, प्रत्येक टीम के लिए 20 खिलाड़ियों को खरीदा गया है। कुल 5 टीम इस लीग में भाग लेगी और टीम कौन कौन सा है तो देखिए Angika Avengers, Bhagalpur Bulls, Darbhanga Diamonds, Patna Pilots और गया ग्लेडियर्स, ठीक है, ग्लेडिएटर्स, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, यूडीआईडी कार्ड किससे संबंधित है? तो दोस्तों यूडीआईडी कार्ड जो है दोस्तों ये दिव्यांगजनों से संबंधित है, ठीक है। यह दिव्यांगजनों के लिए यह कार्ड बनवाया जाता है। सरकार द्वारा विकलांग जनों को सरकारी योजना का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाने में सक्षम बनाने के लिए डाटाबेस तैयार किया जा रहा है, जिसके तहत दिव्यांगों को अलग पहचान देने के लिए यूनिक आईडी कार्ड का वितरण किया जाएगा। इस कार्ड में एक यूनिक आईडी नंबर होगा। इस नंबर के प्रयोग से विकलांग जन ऑनलाइन आवेदन की सहायता से सरकार द्वारा दी जाने वाली सुविधाओं का लाभ उठा सकेंगे।
अगला प्रश्न है, हाल ही में रोहतास जिला के रोहतासगढ़ किला परिसर में रोहतासगढ़ महोत्सव के कौन से संस्करण का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों रोहतासगढ़ महोत्सव के पंद्रहवें संस्करण का आयोजन किया गया है, ये ऑप्शन सही हो गया। इस दो दिवसीय कार्यक्रम में बिहार, झारखंड, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, असम, मेघालय सहित देश भर के आदिवासी पहुंचे हैं, ठीक है। तो एक तरह से देखा जाए तो ये राष्ट्रीय स्तर का भी महोत्सव हो गया, क्योंकि पूरे देश भर से आदिवासी लोग इस महोत्सव में सम्मिलित सम्मिलित होने आ, आए हैं। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिला में उत्पादित चाय को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विकसित किया जाएगा? तो बिहार के किशनगंज जिला में ही चाय का खेती किया जाता है, ये ऑप्शन इसका सही हो, सॉरी बी ऑप्शन इसका सही हो गया, आप लोग सभी जानते होंगे किशनगंज जिला। उद्यान निदेशालय की ओर से किशनगंज की चाय की खेती, पैकेजिंग, प्रोसेसिंग से लेकर मार्केटिंग को बढ़ावा देने की योजना बनाई जा रही है। बिहार कृषि निवेश प्रोत्साहन नीति के तहत सबसे पहले चाय बागान को सिंचित करने के से लेकर प्रोसेसिंग यूनिट लगाने के लिए किसानों को अनुदान दिया जाएगा। इसके लिए सरकार की ओर से सिंचाई योजना के तहत पचासी प्रतिशत का अनुदान पर सिंचाई की पूरी व्यवस्था दी जाएगी। अगला प्रश्न है, हाल ही में पटना उच्च न्यायालय परिसर में नए शताब्दी भवन का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो हाल ही में पटना उच्च न्यायालय के कैंपस में ही, यानी पटना उच्च न्यायालय के परिसर में ही एक नए शताब्दी भवन का उद्घाटन किया गया है, जो कि शरद अरविंद बोबडे जी के द्वारा किया गया है। सी ऑप्शन सही हो गया। और आप लोग सभी जानते होंगे कि शरद अरविंद बोबडे कौन है? तो शरद अरविंद बोबडे वर्तमान में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। वर्तमान में पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश दोस्तों कौन है? तो संजय करोल है। तो आप लोग कमेंट करके बताइए तो कि पटना उच्च न्यायालय का स्थापना कब हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो बिहार के नए मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है अरुण कुमार सिंह, ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही हो गया। अरुण कुमार सिंह उन्नीस सौ पचासी बैच के बिहार कैडर के आईएएस अधिकारी है, साथ ही वे विकास आयुक्त के पद पे भी रह चुके हैं और इनको राज्य का मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है अरुण कुमार सिंह को। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार में कहां पर भगवान बुद्ध की शयन मुद्रा यानी परिनिर्वाण मुद्रा में विश्व की सबसे बड़ी मूर्ति स्थापित किया जाएगा? तो यह बोध गया में किया जाएगा, ये ऑप्शन इसका सही हो गया। बोध गया में भगवान बुद्ध की 100 फीट लंबी महापरिनिर्वाण मुद्रा में मूर्ति स्थापित की जाएगी, जिसे शयन मुद्रा भी कहा जाता है। फाइबर से निर्मित यह मूर्ति अपने तरह की पहली मूर्ति होगी। इसका निर्माण 2019 से कलकत्ता के बुद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन के द्वारा कराया जा रहा है। 26 मई 2021 को बुद्ध पूर्णिमा के दिन इस मूर्ति को बोध गया में स्थापित किया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में सरकारी स्कूलों में किस भाषा को आठवीं तक पढ़ाने के लिए सरकार के द्वारा मंजूरी दी गई है? तो मैथिली भाषा के लिए मंजूरी दी गई है, ठीक है, बी ऑप्शन इसका सही हो गया।
अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय स्तर पर वर्चुअल तरीके से आयोजित टॉय फेयर में बिहार के कितने स्टॉल प्रदर्शित किए गए हैं? तो हाल ही में वर्चुअल तरीके से दोस्तों टॉय फेयर का आयोजन किया गया है, जिसमें बिहार के 18 स्टॉल को प्रदर्शित किया गया है। बी ऑप्शन सही हो गया। इसमें सर्वाधिक पटना के 14 यूनिट है। इसके अलावा मधुबनी के दो यूनिट, भोजपुर और कैमूर जिला के एक एक यूनिट है। वर्चुअल रूप से पहली बार आयोजित इस मेले का उद्घाटन 27 फरवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत लोक संपर्क और सूचना ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में चयनित किया गया है? तो दोस्तों उनका नाम है सत्येंद्र प्रकाश, डी ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। और सत्येंद्र प्रकाश उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के भारतीय सूचना सेवा के अधिकारी हैं तथा बिहार के गोपालगंज के रहने वाले हैं और इन्हें सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत लोक संपर्क और संचार ब्यूरो के प्रधान महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है सत्येंद्र प्रकाश जी को। अगला प्रश्न है, नीति आयोग के आकांक्षी जिला कार्यक्रम में जनवरी माह के रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला देश में, ठीक है, देश में प्रथम स्थान पर आया है? तो बिहार का नवादा जिला देश में प्रथम स्थान पर आया है, ठीक है, आकांक्षी जिला कार्यक्रम में। और नवादा जिला कृषि के क्षेत्र में बेहतर परिणाम देकर पहला स्थान पाया है और स्वास्थ्य के क्षेत्र में लगातार अच्छी सेवा देकर दूसरा पायदान पे है, यानी दूसरा स्थान पाया है, ठीक है, स्वास्थ्य के क्षेत्र में। नेक्स्ट है दोस्तों, अचीवर्स कप किस खेल से संबंधित है? तो हाल ही में दोस्तों अचीवर्स कप का आयोजन पटना में किया जा रहा है। तो अचीवर्स कप जो है ये बिहार में गोल्फ से संबंधित है, ठीक है, बी ऑप्शन सही हो गया। दो दिवसीय छठा अचीवर्स कप गोल्फ टूर्नामेंट का आयोजन पटना में किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में 8 से 20 मार्च के बीच राज्य में किस नाम से बच्चों का नामांकन अभियान चलाया जाएगा? तो उस अभियान का नाम है दोस्तों प्रवेशोत्सव, ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। खुशबू है हर फूल में, हर बच्चा स्कूल में, इसका पंच लाइन है, ठीक है, और इसी स्लोगन के साथ राज्य में विशेष नामांकन अभियान प्रवेशोत्सव का भी, प्रवेशोत्सव चलाया जाएगा। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर। चलते हैं पिछले वीडियो के रिवीजन के तरफ। तो पिछले वीडियो के रिवीजन का प्रश्न था, हाल ही में कौन सा राज्य बिहार लोक सेवा आयोग के कार्य प्रणाली को अपनाने की घोषणा की है? तो हरियाणा लोक सेवा आयोग ने, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, हाल ही में आई बजट के अनुसार मखाना, शहद, फल, सब्जी, औषधीय और सुगंधित पौधे, चाय व बीज उत्पादन के लिए व्यक्तिगत निवेश पर कितने प्रतिशत का अनुदान दिया जाएगा? तो पंद्रह प्रतिशत, ए ऑप्शन सही हो गया। तो पिछले वीडियो का सही उत्तर हो गया ए और बी। आज का रिवीजन का प्रश्न है, बिहार के किस जिला में राज्य का पहला रबर डैम का निर्माण किया जा रहा है? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को भारतीय टेबल टेनिस फेडरेशन का वरीय उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा या हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार।